सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, अपने जीवन में यदि मनुष्य शुद्ध होकर अपने स्वभाव में परिवर्तन लाना चाहता है, यदि वो एक सार्थक जीवन बिताना चाहता है और एक प्राणी के रूप में अपने कर्तव्य को निभाना चाहता है, तो उसे परमेश्वर की ताड़ना और न्याय को स्वीकार करना चाहिए। उसे परमेश्वर के अनुशासन को खुद से दूर नहीं होने देना चाहिए, ताकि वो खुद को शैतान की चालाकी और प्रभाव से मुक्त कर सके और परमेश्वर के प्रकाश में जीवन बिता सके। ये जान लो कि परमेश्वर की ताड़ना और न्याय प्रकाश है, मनुष्य के उद्धार का प्रकाश है, और मनुष्य के लिए इससे बेहतर कोई आशीष, अनुग्रह या सुरक्षा नहीं है। आमीन।
सच में वास्तव में यही सच है।
परमेश्वर का धन्यवाद। हाँ।
हाँ।
परमेश्वर के ये वचन मुझे अपने एक अनुभव की याद दिलाते हैं। अक्टूबर 2016 में नृत्य और गायन का एक संगीत वीडियो इंटरनेट पर डाला गया जिसमें मैंने मदद की थी। भाई बहनों ने इसे बहुत पसंद किया और उन्होंने सिफारिश की कि कलीसिया की नृत्य टीम का प्रबंधन मैं करूँ। मैं बहुत उत्साहित थी और मैंने परमेश्वर से प्रार्थना करते हुए कहा कि मैं ये कर्तव्य ठीक ढंग से निभाऊँगी और उसकी गवाही देने के लिए ज़्यादा वीडियो बनाऊँगी।
हाँ, परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
जल्दी ही नृत्य टीम का काम काफ़ी बढ़ने लगा। भाई बहन मुझे आदर से देखने लगे और अगर कोई समस्या होती तो मदद के लिए मेरे पास आते और इससे मेरा अभिमान बढ़ता ही चला गया और मुझे लगने लगा कि मैं कलीसिया की एक अनिवार्य प्रतिभा हूँ। जल्द ही कलीसिया की अगुआ ने बहन ये को मेरे साथ काम पर लगा दिया। मैं सचमुच खुश थी ये सोचकर कि बहन ये को नृत्य का पेशेवर तजुर्बा भी है और उसे नृत्य शैलियाँ आजमाने में महारत भी हासिल है। हम एक दूसरे की कमियों को पूरा कर सकेंगे, अपने कर्तव्य को अच्छी तरह निभाएँगे।
सही है।
कुछ समय बाद हम एक संगीत वीडियो का फिल्मांकन कर रहे थे। नृत्य संयोजन के लिए बहन ये के सुझाव मेरे सुझावों से ज्यादा विकसित और अंतर्दृष्टि वाले थे। सभी भाई बहनों ने उन सुझावों को पसंद किया। मैं इस बात से ज्यादा खुश नहीं थी। मैंने सोचा, दूसरे लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे? क्या उनको लगेगा कि मैं बहन ये जितनी माहिर नहीं हूँ? अगर वो मुझसे आगे निकल गई तो क्या तब भी टीम में मेरी कोई बड़ी भूमिका रहेगी? मुझे तब खास तौर पर ज्यादा परेशानी होती जब मैं दूसरों को अपनी समस्याएँ लेकर बहन ये के पास जाते देखती। प्रभारी तो मैं थी, लेकिन समस्या लेकर वे उसके पास जाते थे। क्या इसका मतलब ये नहीं कि वो मुझसे बेहतर है? मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। मैंने फैसला किया, मुझे बढ़िया प्रदर्शन करना होगा ताकि सब मुझे उसके बराबर ही समझें।
बाद में हमने कार्य की ज़रूरतों के अनुसार अपना काम बांट लिया। मैं एक संगीत वीडियो की प्रभारी बनी तो उसने एक मंच प्रस्तुति का भार उठाया। मैं मन ही मन बहुत खुश थी। जब हम साथ में काम करते थे, मैं उसके आगे फीकी पड़ जाती थी। इसलिए मुझे मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए ताकि सब लोग देख सकें कि उसके मुकाबले मैं ज़्यादा काबिल हूँ। मैंने शोध कार्य और नृत्य संयोजन में ज़्यादा वक्त लगाया ताकि मैं बहुत बढ़िया संगीत वीडियो बना सकूँ। मगर जब मैंने देखा कि बहन ये अपनी नृत्य प्रस्तुति लगभग पूरी कर चुकी हैं और मैं अपना नृत्य संयोजन भी पूरा नहीं कर पाई थी, तो मैं बहुत बेचैन हो गई थी। काम में तेज़ी और गुणवत्ता सुधारने की कोशिश में रिहर्सलों में मैं भाई बहनों के साथ कड़ाई से पेश आती थी। एक बार मैंने एक भाई को नृत्य के कुछ मूव को गलत करते देखकर डांटने के लहजे में झिड़की थी, इस डर से कि अगर उसने अच्छा नृत्य नहीं किया तो इससे कार्यक्रम पर असर पड़ेगा और मैं पीछे रह जाऊंगी। फिल्मांकन से पहले एक भाई ने संकेत दिया कि शुरुआत में जो नृत्य है वो काफ़ी नहीं है। वैसे तो मुझे लगा कि वो सही है, मगर उस पल में मैं समझ नहीं पाई कि क्या जोड़ूं। तो उसने सुझाया मैं जाकर बहन ये से चर्चा करूं। ये सुनकर मुझे वाकई अच्छा नहीं लगा। ऐसे अहम पड़ाव पर उससे बात करूं तो क्या मैं उसके मुकाबले कम काबिल नहीं लगूंगी? अगर बहन ये इस काम से जुड़ गई तो फिर अंतिम श्रेय किसे मिलेगा? मैंने इस काम के लिए इतना वक्त लगाकर मेहनत की है और वीडियो पूरा होने ही वाला है। मैं तो उससे पूछने से रही। मैंने कहा, छोड़ो, अब इन छोटी छोटी चीज़ों पर काम मत रोको। जब वीडियो बन जाएगा तो देखेंगे कुल मिलाकर कैसा लगता है। बाद में अगुआ ने हमारा संगीत वीडियो देखा और कहा कि ये परमेश्वर की गवाही नहीं देता, इसे दोबारा बनाओ। ये सुनकर मैं परेशान हो गई। लगा जैसे मेरे दिल पर छुरी चल गई है। मैंने सोचा, अब वाकई मेरा अपमान हुआ है। बाकी सब समझ जाएंगे कि मेरी हैसियत क्या है। उन्हें लगेगा मैं माहिर नहीं हूँ और मैं अपने काम के काबिल नहीं। आज के बाद मैं टीम में कैसे बनी रहूंगी? उस दौरान मैं अपने रुतबे के अलावा कुछ भी नहीं सोच पा रही थी। मैं रात को सो नहीं पाती थी, सभाओं में सो जाती थी और अपने काम में मेरा दिल नहीं लगता था। एक दिन मेरी अगुआ मेरे साथ संगति करने आई। ये देखकर कि मैं खुद को नहीं जानती, उसने मुझे उजागर किया और कहा कि अपनी शोहरत के कारण मैं बहन ये से जलती हूँ। मैंने कलीसिया के कार्य का ख्याल नहीं किया। मैं स्वार्थी और घिनौनी हूँ। उसने आत्मचिंतन करने को कहा और उसने परमेश्वर के वचनों का ये अंश पढ़कर सुनाया।
जैसे ही पद, प्रतिष्ठा या रुतबे की बात आती है, हर किसी का दिल प्रत्याशा में उछलने लगता है। हर कोई दूसरों से अलग दिखना, मशहूर होना और अपनी पहचान बनाना चाहता है। हर कोई झुकने को अनिच्छुक रहता है, इसके बजाय हमेशा विरोध करना चाहता है। इसके बावजूद कि विरोध करना शर्मनाक है और परमेश्वर के घर में इसकी अनुमति नहीं है। हालाँकि वाद विवाद के बिना तुम अब भी संतुष्ट नहीं होते हो। किसी को औरों से अलग देखकर तुम्हें ईर्ष्या होती है, तुम्हें ये सही नहीं लगता। मैं दूसरों से विशिष्ट क्यों नहीं हो सकता? हमेशा वही व्यक्ति दूसरों से अलग क्यों दिखता है और मेरी बारी कभी क्यों नहीं आती है? फिर तुम्हें नाराजगी होती है। तुम इसे दबाने की कोशिश करते हो, लेकिन ऐसा नहीं कर पाते। परमेश्वर से प्रार्थना करते हो तो बेहतर महसूस करते हो। जब एक बार फिर सामना इसी तरह के मामले से होता है तो तुम इससे जीत नहीं पाते। क्या ये एक अपरिपक्व कद नहीं दिखाता है? क्या किसी व्यक्ति का इस तरह की स्थिति में गिर जाना एक फंदा नहीं है? ये शैतान की भ्रष्ट प्रकृति के बंधन है जो इंसानों को बाँध देते हैं। तुम जितना अधिक संघर्ष करोगे उतना ही अंधेरा तुम्हारे आसपास छा जाएगा। तुम उतनी ही अधिक ईर्ष्या और नफरत महसूस करोगे और कुछ पाने की तुम्हारी इच्छा अधिक मजबूत ही होगी। कुछ पाने की तुम्हारी इच्छा जितनी अधिक मजबूत होगी, तुम ऐसा कर पाने में उतने ही कम सक्षम होगे। जैसे जैसे तुम कम चीजें प्राप्त करोगे, तुम्हारी नफरत बढ़ती जाएगी। नफरत बढ़ने के साथ साथ तुम्हारे अंदर अंधेरा भी बढ़ेगा और कर्तव्य का निर्वहन उतना ही बुरा होगा। कर्तव्य का निर्वहन बुरा होने से तुम कम उपयोगी हो जाओगे। ये एक दुष्चक्र है। अगर तुम कभी अपने कर्तव्य का निर्वहन अच्छी तरह से नहीं कर सकते तो धीरे-धीरे तुम्हें हटा दिया जाएगा।
आमीन।
आमीन।
परमेश्वर के वचनों ने मुझे जोर का झटका दिया। परमेश्वर ने जो प्रकाशित किया वो मेरी ही दशा थी। मैं बहन ये की काबिलियत से ईर्ष्या करती, शोहरत और लाभ के पीछे भागती थी। इन बातों से परमेश्वर को बहुत नफरत थी। मैंने याद किया कि जब से बहन ये टीम में शामिल हुई और मैंने देखा कि वो बहुत माहिर है, तब से मैं उससे ईर्ष्या करने लगी। मुझे डर था दूसरे उसका आदर करेंगे और मुझे नीची नजरों से देखेंगे और मेरा पद खतरे में पड़ जाएगा। मैं खुद को उसके विरुद्ध रखने लगी और खुद को साबित करने के तरीके ढूँढने लगी। जब मैंने देखा कि उसका नृत्य कार्यक्रम मेरे मुकाबले ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, तो मैं और तेज़ काम करने की अपेक्षा करने लगी ताकि मैं उससे पिछड़ ना जाऊं। ये स्पष्ट था कि बहन ये और मुझे सलाह मशवरा करना चाहिए था, लेकिन इस डर से कि सारा श्रेय वही छीन लेगी, मैंने उसे दूर रखने के बहाने ढूंढे। नतीजा ये हुआ कि कुछ समस्याओं से समय रहते नहीं निपटा गया।
और भाई बहनों के इतना वक्त और मेहनत लगाने के बावजूद वीडियो परमेश्वर की गवाही देने लायक अच्छा नहीं बन सका। कलीसिया की अगुआ ने मेरे साथ काम करने के लिए बहन ये की व्यवस्था इसलिए की थी ताकि हम अपनी खूबियों से परमेश्वर की गवाही देने के लिए नृत्य संयोजन करें।
सही है।
मगर मैं परमेश्वर की इच्छा के प्रति विचारशील नहीं थी। मैं शोहरत की होड़ में लगी रहती और कलीसिया के कार्य में गड़बड़ी पैदा करती रहती। मैंने बुराई के सिवाय कुछ नहीं किया और परमेश्वर का विरोध किया। इस ख्याल ने मुझे भयभीत कर दिया और मुझे पछतावा होने लगा। मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की और निश्चय किया कि अब मैं दूसरों की कामयाबी से ईर्ष्या नहीं करूंगी। मैं प्रायश्चित करना चाहती थी। बहन ये के साथ काम करते हुए एकमत होकर अपना कर्तव्य निभाना चाहती थी।
आमीन। परमेश्वर का धन्यवाद।
इसके बाद जिन नृत्य संयोजनों में हमने साथ काम किया, उसमें मेरा रवैया थोड़ा बहुत सुधर गया।
परमेश्वर का धन्यवाद।
ऐसा वक्त भी आया जब मैंने उससे ईर्ष्या महसूस की, मगर मुझे पता था मुझे निजी स्वार्थों का नहीं बल्कि कलीसिया के कार्य का मान रखना चाहिए।
सही है।
मैंने देह सुख का त्याग किया और खुद को अलग रखा। सोचा कार्यक्रम में सुधार लाने के लिए बहन के साथ किस तरह काम करूं।
हम्म।
जब समस्याएं और दिक्कतें पेश आई तो हमने साथ साथ संगति की। यदि भ्रष्टता नजर आती तो हम खुलकर बात करती और उसे दूर करने के लिए सत्य को खोजती। इसके बाद मैंने परमेश्वर का मार्गदर्शन देखा। नृत्य का संयोजन काफी जल्दी कर लिया गया। मुझे उस आराम का भी एहसास हुआ जो सत्य का अभ्यास करने से मिलता है।
हाँ।
परमेश्वर का धन्यवाद।
कुछ महीने बाद बहन ये और मैं एक कार्यक्रम पर फिर से साथ काम कर रहे थे। शुरुआत में चीज़ें काफ़ी जल्दी जल्दी हुई और हमारा नृत्य संयोजन दूसरों ने पसंद किया। मैं अपने आप से बहुत खुश थी। एक दिन अगुआ ने पूछा कि नृत्य संयोजन का काम कैसा चल रहा है, तो मैंने खुशी से जवाब दिया, हम बढ़िया तरक्की कर रहे हैं। तब एक बहन ने स्वर मिलाया, बहन ये के पास बहुत अच्छे सुझाव हैं और सामान्य ढांचा बहुत अच्छा है। मैंने नाराज होते हुए सोचा, ऐसा क्यों कहती हो? अब सभी जानते हैं कि नृत्य के नए सुझाव बहन ये के दिए हुए थे। वे सोचेंगे कि मैं उसके बराबर नहीं हूँ। मुझे खुद कुछ हासिल करने का तरीका सोचना होगा, वरना अगुआ और भाई बहन मेरे बारे में क्या सोचेंगे। एक बार नृत्य संयोजन के दौरान मैंने एक कलाबाजी वाले मूव के बारे में सोचा। बहुत जोश में मैंने सोचा, मैं कलाबाजी में बहुत अच्छी हूँ। अगर हम इसकी अच्छी रिहर्सल करेंगे तो इससे न केवल नृत्य में रौनक आ जाएगी, बल्कि सभी को मेरी काबिलियत भी नजर आएगी। तब सब लोग मुझे आदर से देखने लगेंगे।
लेकिन अगले दिन जब मैं वो मूव भाई बहनों को सिखा रही थी तो उन लोगों ने कहा कि इसकी गति बहुत तेज़ है और ये बहुत मुश्किल है। उस शाम एक बहन ने मुझे चेतावनी दी, इस मूव से लोग खुद को चोट पहुंचा लेंगे, हमें इसका अभ्यास नहीं करना चाहिए। मुझे चिंता थी कि कहीं वे इसकी जगह कोई दूसरा मूव ना ले लें, फिर समय आने पर मैं बहन ये के साथ अपनी तुलना कैसे करूंगी। मैंने सबको अभ्यास करने के लिए प्रोत्साहित किया और मैंने इसे तभी छोड़ा जब बहुत सी बहनें गिरने की वजह से जख्मी हो गई थी। मैं परेशान थी, मुझे बुरा लग रहा था। मैंने टीम से माफ़ी मांगी और मूव को थोड़ा बदल दिया, मगर मैंने इसके बारे में आत्मचिंतन नहीं किया। बहुत जल्द ही फिल्मांकन शुरू होने वाला था। हम दोनों ने नृत्य प्रदर्शन में हिस्सा लिया। फिल्मांकन के दौरान मुझे लगा मैंने शॉट देते समय ठीक से नृत्य नहीं किया, इसलिए मैंने निर्देशक से कई रीटेक लेने को कहा। मैंने देखा कि बहन ये के नज़दीक से लिए गए कई शॉट्स थे, लेकिन मेरा एक ही नज़दीकी शॉट था, वो भी एक तरफ से लिया हुआ था। मैं निराश हो गई थी। बाद के फिल्मांकन सत्रों में मैं मुस्कुरा तक नहीं सकी और मेरा नृत्य भी नीरस था। मैं बस इसी सोच में लीन थी कि मैं बहन ये से बेहतर नृत्य कैसे करूं। मुझ में नृत्य के उन दृश्यों को देखने का हौसला नहीं था जिनकी मुझे जांच करनी थी। मैं इस बात से बेपरवाह थी कि उस नृत्य प्रदर्शन में परमेश्वर की गवाही दी गई या नहीं। इसलिए जब वीडियो आया तब सभी ने कहा कि नृत्य सपाट है, उसमें लचक नहीं है, बहुत दबा दबा है। ये परमेश्वर की गवाही देने के लिए काफ़ी नहीं, बल्कि शर्मसार करने वाला है। अगुआ ने कहा कि शोहरत की होड़ में मैंने अपना कर्तव्य नहीं किया, इसलिए उसने मुझे मेरे जिम्मेदारी वाले पद से बर्खास्त कर दिया। मैं बहुत परेशान थी। मैं अपना कर्तव्य निभाकर परमेश्वर को संतुष्ट करना चाहती थी, मगर खुद के लाभ की वजह से जो कार्यक्रम तैयार किए वो परमेश्वर की गवाही नहीं दे पाए, बल्कि उसे शर्मसार किया। ये एक अपराध था। नृत्य के जरिए मैंने अपना कर्तव्य निभाने का मौका गंवा दिया। मैं बड़ी देर तक रोती रही और फिर मैं निरंतर सोचती रही। मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि शोहरत और फायदे के लिए लड़ना सही नहीं, तो मैं बार बार इनके पीछे भागना क्यों नहीं बंद कर देती हूँ? इसकी असली वजह क्या है?
हाँ।
धार्मिक कार्य करते समय एक बार मैंने परमेश्वर के ये वचन पढ़े, शैतान मनुष्य के विचारों को नियंत्रित करने के लिए प्रसिद्धि एवं लाभ का तब तक उपयोग करता है जब तक लोग केवल प्रसिद्धि एवं लाभ के बारे में सोचने नहीं लगते। वे संघर्ष करते हैं, कठिनाइयों को सहते हैं और साथ ही अपमान सहते हैं। उसके लिए जो कुछ उनके पास है उसका बलिदान करते हैं और वे किसी भी प्रकार की धारणा बना लेंगे या निर्णय ले लेंगे। इस तरह से शैतान लोगों को अदृश्य बेड़ियों से बांध देता है और उनके पास इन्हें उतार फेंकने की ना तो सामर्थ्य होती है और ना ही साहस होता है। वे अनजाने में इन बेड़ियों को ढोते हैं और बड़ी कठिनाई से पांव घसीटते हुए आगे बढ़ते हैं। इस प्रसिद्धि एवं लाभ के वास्ते मनुष्य जाति परमेश्वर को दूर कर देती है और उसके साथ विश्वासघात करती है तथा निरंतर और दुष्ट बनती जाती है। इसलिए इस प्रकार से एक के बाद दूसरी पीढ़ी शैतान की प्रसिद्धि एवं लाभ के बीच पूरी तरह से नष्ट हो जाती है। शैतान की करतूतों को देखने पर क्या उसकी भयानक मंशाएं बिल्कुल ही घिनौनी नहीं हैं? आज तुम शैतान की भयानक मंशाओं की वास्तविक प्रकृति को नहीं देख पा रहे हो, क्योंकि तुम लोग सोचते हो कि प्रसिद्धि एवं लाभ के बिना कोई जी नहीं सकता है। तुम सोचते हो कि यदि लोग प्रसिद्धि एवं लाभ को पीछे छोड़ देते हैं तो वे आगे का मार्ग और अपना लक्ष्य देखने में समर्थ नहीं रहेंगे। उनका भविष्य अंधकारमय एवं विषादपूर्ण हो जाएगा। परंतु धीरे-धीरे तुम सभी लोग ये समझ जाओगे कि प्रसिद्धि एवं लाभ ऐसी भयानक बेड़ियां हैं जिनका उपयोग शैतान मनुष्य को बांधने के लिए करता है। जब वो दिन आएगा तुम पूरी तरह से शैतान के नियंत्रण का विरोध करोगे और उन बेड़ियों का पूरी तरह से विरोध करोगे जिनका उपयोग शैतान तुम्हें बांधने के लिए करता है। तुम उन सभी चीजों को फेंकने की इच्छा करोगे जिन्हें शैतान ने तुम्हारे भीतर डाला है। तब तुम शैतान से अपने आप को पूरी तरह से अलग कर लोगे और तुम सच में उन सब से घृणा करोगे जिन्हें शैतान तुम तक लाया है। केवल तभी मानव जाति के पास परमेश्वर के लिए सच्चा प्रेम और लालसा होगी। आमीन।
आमीन।
परमेश्वर के वचनों ने इंसान को भ्रष्ट करने में प्रयुक्त शैतान की चालों को प्रकाशित किया। शैतान लोगों को भ्रष्ट कर काबू करने के लिए शोहरत का इस्तेमाल करता है ताकि वे ज्यादा से ज्यादा दुष्ट और भ्रष्ट हो जाएं, बुरे काम करें और परमेश्वर का विरोध करें।
बिल्कुल सही।
बचपन से ही मैं शैतान द्वारा शिक्षित और प्रभावित हुई थी। सभी को पूर्वजों का सम्मान करना चाहिए और व्यक्ति जहाँ रहता है अपना नाम छोड़ता है। ये शैतानी फलसफे मेरे भीतर गहराई से जमे हुए थे। मैं जिस किसी भी समूह में रहती, मेरी इच्छा खास लगने, प्रशंसा और सम्मान पाने की होती। किसी को उत्कृष्ट काम करता देख मैं ईर्ष्या करने लगती और उससे आगे बढ़ने की तमाम हरकतें करती। शैतान की चालबाजी से मजबूर होकर हमेशा शोहरत और फायदे के लिए लड़ती।
हाँ।
मेरा स्वभाव भी ज्यादा से ज्यादा घमंडी और दुष्ट हो गया।
नृत्य-संयोजन की बात करूँ तो मैं अपनी तकनीकी हुनर से बहन ये को पीछे छोड़ देना चाहती थी, मगर कलाकार ये जिम्मेदारी निभा पाएंगे या नहीं इस बात की परवाह नहीं करती। इसके चलते कई बहनें रिहर्सलों के दौरान जख्मी हो गई। फिल्म बनाते समय मैं बहन ये से खुद को बेहतर दिखाने के लिए सिर्फ अपना ही क्लोजअप इस्तेमाल करना चाहती थी। इसलिए जब मुझे शॉट में अपने अच्छे मूव नहीं लगे तो मैंने निर्देशक से रीटेक लेने को कहा और काम में रुकावट पैदा की। अंत में फिल्म में मेरे चेहरे का आधा हिस्सा ही नजर आया, जबकि बहन ये के सभी शॉट सामने से हैं। तो मुझे बहुत रोष हुआ। मैं निराश और प्रतिरोधी बनकर जीने लगी और फिर ठीक से नृत्य करने का हौसला नहीं जुटा पाई। नतीजा ये हुआ, मेरे नृत्य ने परमेश्वर को शर्मिंदा किया। मेरा नृत्य-संयोजन परमेश्वर की गवाही के लिए नहीं, बल्कि अपने दिखावे के लिए था। शोहरत और फायदे की मेरी लड़ाई ने कलीसिया के काम में गंभीर रुकावट पैदा की और मेरे भाई-बहनों का दिल दुखाया। मेरा व्यवहार परमेश्वर के लिए बहुत ही घिनौना और अप्रिय था।
हाँ।
फिर परमेश्वर के ये वचन मेरे मन में कौंधे। यह कुमार्ग मुट्ठी भर बुरे कार्यों को नहीं बल्कि उस बुरे स्रोत को संदर्भित करता है जिससे लोगों का व्यवहार उपजता है। परमेश्वर के वचनों से पता चला कि किन्हीं खराब कामों की वजह से मुझे अपने कर्तव्य से नहीं निकाला गया। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि मेरे कर्मों का मूल और मैं जिस रास्ते पर चल रही थी वो सब बुरे थे।
सही, सही है।
जब से बहन ये के साथ काम किया, मैं उससे जलने लगी और अपने हितों के लिए लड़ने लगी थी। मैं अपना निजी उपक्रम चला रही थी, बस दुष्टता और परमेश्वर का विरोध कर रही थी। मैं भयग्रस्त थी और मैं समझ गई कि शोहरत और रुतबे के पीछे भागना परमेश्वर के विरोध का मार्ग था और अगर मैंने पश्चाताप नहीं किया तो आखिरकार मुझे हटाकर दंड दिया जाएगा। मुझे भयंकर पछतावा हुआ। मैं फूट फूट कर रोई और मैंने प्रार्थना की, हे परमेश्वर, मुझे मेरे काम से बर्खास्त कर दिया गया। ये मेरे लिए प्रकाशित आपका धार्मिक स्वभाव है और मेरे लिए आपकी रक्षा है। सही समय पर मुझे बुरे रास्तों पर जाने से रोकने के लिए आपका धन्यवाद। मैं प्रायश्चित करना चाहती हूँ।
आमीन।
बाद के दिनों में मैंने कलीसिया में सुसमाचार का प्रचार और आत्मचिंतन किया। अपने काम में सिर्फ शोहरत के लिए की गई हरकतों के बारे में मैं जब भी सोचती, मुझे सिर्फ पछतावा होता। नृत्य टीम में परमेश्वर द्वारा दिए गए अवसर को ना सजोने के लिए मैं खुद से नफरत करती। जब मैंने वो संगीत वीडियो देखे तो मैं उन्हें बिल्कुल नए सिरे से बनाने को बेताब हो गई, लेकिन मुझे मालूम था कि ये नामुमकिन है।
मैं अपने पहले के अपराधों की भरपाई करने के लिए सुसमाचार के काम को पूरा कर सकती थी।
सही सही है। हम्म।
ये देखकर मुझे हैरत हुई कि अगुआ ने बस एक महीने बाद ही मुझे फिर से नृत्य टीम में शामिल कर लिया। ये खबर मेरे दिल को इस कदर छू गई कि मेरे आँसू रोके नहीं रुके। मैंने इस मौके को संजोने, शोहरत और फायदे के पीछे ना भागने, भाई बहनों के साथ काम करने और परमेश्वर के प्रेम का मूल्य चुकाने के लिए अपना कर्तव्य निभाने का संकल्प किया।
आमीन।
परमेश्वर का धन्यवाद।
टीम में शामिल होने के बाद हमारी एक रिहर्सल में बहन ये ने कहा कि एक नृत्य मूव जो मैंने सिखाया था वो सही स्तर का नहीं है। उस पल मैंने शर्मिंदगी महसूस की और सोचा, दूसरों के सामने तुम मेरी इस तरह आलोचना कैसे कर सकती हो? अब वे यकीनन सोचेंगे कि मैं तुम्हारे बराबर नहीं हूँ। वे मुझे नीची नज़र से देखे, ये मुझे मंजूर नहीं। और मैंने देखा है कि तुम्हारे नृत्य मूव भी एकदम बढ़िया नहीं है। मैं उसके नृत्य मूव को खारिज कर देना चाहती थी। तब मेरी समझ आया कि मैं फिर शोहरत के बारे में सोच रही हूँ, इसलिए मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की। प्रार्थना के बाद मैंने परमेश्वर के इन वचनों को याद किया। कोई पल जितना अधिक संकटकालीन हो, यदि उसी के अनुसार लोग समर्पण करें और अपने स्वार्थ, अभिमान और दंभ को त्याग कर कर्तव्य उचित रूप से निभा सकें, तभी वे परमेश्वर द्वारा याद किए जाएँगे। वे सभी अच्छे कर्म हैं। चाहे लोग जो भी करें, अधिक महत्वपूर्ण क्या है, उनका मिथ्या अभिमान और दंभ या परमेश्वर की महिमा? परमेश्वर की महिमा। क्या अधिक महत्वपूर्ण है, तुम्हारे दायित्व या तुम्हारे स्वार्थ? तुम्हारे दायित्वों को पूरा करना अधिक महत्वपूर्ण है और तुम उनके प्रति कर्तव्यबद्ध हो। तुम पहली प्राथमिकता अपने कर्तव्य को दोगे, परमेश्वर की इच्छा को, उसके लिए गवाही देने को और तुम्हारे अपने दायित्वों को दोगे। गवाही देने का ये एक शानदार तरीका है और ये शैतान को शर्मिंदा करता है।
आमीन।
मेरे भीतर रोशनी फैल गई। क्या परमेश्वर इस परिस्थिति के साथ मेरी परीक्षा नहीं ले रहा?
सही है।
जब मेरे निजी हितों और परमेश्वर के घर के हितों के बीच संघर्ष हो, तब मुझे परमेश्वर की इच्छा पूरी करने और सत्य का अभ्यास करने पर ध्यान देना चाहिए।
हाँ।
जब मैंने शांति से इस बारे में सोचा तो मैं समझ गई कि मैंने उन्हें वो मूव ढंग से नहीं सिखाया था। बहन ये कि बेबाकी मेरे लिए शर्मिंदगी का कारण थी, मगर वो सही थी और मुझे पता था कि मुझे उसका सुझाव मान लेना चाहिए।
बिल्कुल ठीक।
खुद को दरकिनार कर और अपने इरादों को ठीक करने के बाद हमने मिलकर नृत्य संयोजन को बड़ी जल्दी पूरा कर लिया।
परमेश्वर का धन्यवाद।
मुझे अपना कर्तव्य इस प्रकार निभाकर आराम और सुकून भी महसूस हुआ।
बिल्कुल ठीक। बिल्कुल ठीक।
इस अनुभव ने सच में मुझे दिखाया कि परमेश्वर का न्याय और ताड़ना मेरे लिए उसका प्रेम और उद्धार है। परमेश्वर के न्याय और ताड़ना ने मुझे जगा दिया और शोहरत के पीछे भागने के सार और खतरनाक नतीजों को समझने लायक बनाया।
इनसे मेरा गलत नजरिया सुधर गया। मैं सत्य का अनुसरण करने लगी और कर्तव्य निभाने लगी और इंसानियत के साथ जीने लगी। परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद। बहुत अच्छा रहा।